तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल CineSutra पे। मैं मैनेजर साहब लेके आ गया हूं आपके लिए एक और नई वीडियो। बात करेंगे Indian Idol के सीजन 14 की। यार इस बार जजेस ही नहीं, कंटेस्टेंट भी बहुत जबरदस्त आ रहे हैं। देखो इस बात में कोई दो राय नहीं है कि Shreya Ghoshal, शानूदा बहुत ज़्यादा बेहतर जज हैं हिमेश रेशमिया और नेहा कक्कड़ से। Not taking anything from them, but Himesh Reshammiya बहुत अच्छे म्यूजिक डायरेक्टर हैं, बहुत अच्छा अच्छा म्यूजिक दिया उन्होंने। बट जब बात जजमेंट की आती है ना, तो भाई ये लोग उनसे काफ़ी ज़्यादा बेटर हैं। ये मतलब हैंड्स डाउन ये चीज़ है, ये ज़्यादा ओवर ड्रामेटिक नहीं है, मेन फोकस सिंगिंग पे करते हैं, बंदे के टैलेंट पे ध्यान देते हैं। मतलब बहुत सारे पॉइंट्स में ये लोग उनसे काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं। Vishal Dadlani अच्छे हैं तो वो अच्छे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, इसलिए उन्हें चेंज भी नहीं किया गया है। बट हाँ, Shreya Ghoshal is very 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 high in judgement level as compare to Neha Kakkar. उनका एक्सपीरियंस ही बहुत ज़्यादा है, तो चलो उस चीज़ में नहीं पड़ते हैं। बट अगर हम कंटेस्टेंट्स की बात करें ना यार, कंटेस्टेंट भी बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल आ रहे हैं इस बार। तो क्या ये भी होता है कि अगर जज बेटर हो तो बढ़िया सिंगर निकल के आते हैं कि लोगों को होता है यार इनसे इनके पास मैं जाऊंगा, ये मुझे बेहतर तरीके से जज कर पाएंगे। शायद ये भी एक पॉइंट होता है सिंगर के मन में कि यार मैं उसी शो पे जाऊंगा जहां जज अच्छे होंगे, ताकि मेरी कला को रिकग्नाइज कर सके और ना कि जो है वो सारा फोकस मेरी बैकग्राउंड स्टोरी और इमोशंस पे देते रहें। वहीं पे मुझे एक सिंगर जो पर्सनली बहुत ही ज़्यादा आउटस्टैंडिंग लगे हैं वो है अनिरुद्ध। जी हाँ, वो साउथ से जो अनिरुद्ध सिंगर आए थे, जिनकी आवाज़ एस पी बाला सुब्रमण्यम जी से मिल रही थी, उन्हीं के स्टूडेंट भी रहे हैं वो। उनके साथ एक उन्होंने रियलिटी शो, singing show पहले भी किया है, जहाँ पे एस पी बाला सुब्रमण्यम जी होस्ट कर रहे थे और वो कंटेस्टेंट थे, और उनके बाद उन्होंने आ, उस कंटेस्टेंट को मेंटर किया और अभी वो Indian Idol में ऑडिशन देने आए हैं। I tell you मुझे क्या चीज़ अच्छी लगी है उनकी। देखो यार, जब स्टार्ट हुआ था ना Indian Idol, I guess 2000 या 2001 के अंदर, तो कोई बंदा अगर सोनू निगम जैसी आवाज़ लेके आता था ना, वो बहुत बढ़िया लगता था। अरे वाह यार, इसकी आवाज़ सोनू निगम से कितनी मिलती है। Shreya Ghoshal की जैसी आवाज़ होती थी, बहुत सही लगता था। अरे यार, इनकी आवाज़ Shreya Ghoshal से कितनी मिलती है। विनीत आया था, उसकी क्वालिटी यही थी कि उसकी आवाज़ सोनू निगम से बहुत ज़्यादा मिलती थी, तो वो बहुत अच्छे लगते थे। वो एक दौर था जब वो आवाज़ें, वो टोनल क्वालिटी, वो बहुत सही लगता था। पिछले 10, 12, 14 साल से ना वही चीज़ चलती आ रही है। एक दो बंदे होंगे जिनकी आवाज़ सोनू निगम जैसी होगी, फिर कुछ बंदे होंगे जो पंजाब के होंगे और वो पंजाब की हाई टोन में, वो पंजाबी टोन में गाना गाएंगे। मतलब बहुत सारी सिमिलैरिटीज सी चलती जा रही हैं यार, कुछ अलग हटके आवाज़ नहीं आ रही है। जैसे कि अब ये अनिरुद्ध की आवाज़ आई है, बिल्कुल एक डिफरेंट, बिल्कुल एक नई, नई तो नहीं है, एस पी बाला सुब्रमण्यम जी की आवाज़ ऐसी थी, पर वो बहुत लंबे दौर से ऐसी कोई नई आवाज़, ऐसी कोई नई टोनल क्वालिटी निकल के नहीं आई है।
रियलिटी शोज़ के अंदर खास करके, क्योंकि एक सेट पैटर्न के अंदर चलते जा रहे हैं, सेफ खेलते जा रहे हैं। अब ये पता नहीं है कि इनको भी आगे थिएटर राउंड क्लियर कराया जाएगा कि नहीं कराया जाएगा, but for me personally an outstanding voice in terms of tonal quality, बिल्कुल कुछ नया, कुछ हटके, कुछ अलग है इनकी आवाज़ के अंदर। वहीं और भी जो बाकी कंटेस्टेंट आ रहे हैं ना, इस बार सब ही बिल्कुल डिफरेंट लग रहे हैं। कोई भी कंटेस्टेंट ऐसा नहीं लग रहा जो ना किसी को कॉपी करने की कोशिश कर रहा है। बहुत सारे लोग गाना गा रहे हैं बट वो सिंगर का एसेंस अलग छोड़ के अपना इनपुट दे रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मुझे नहीं पता ये ओवरऑल एवोल्यूशन हुई है इस बार सिंगर्स के अंदर खुद ही रियलाइजेशन आई है कि हमें अपना पर्सपेक्टिव आगे रखना है, किसी की तरह नहीं बनना है, बट अपना आ, अपनी सिंगिंग को दिखाना है, या फिर ये मेकर्स की तरफ से एक नया चेंज लाया गया, नया शिफ्ट लाया गया, उन लोगों को प्रेफरेंस दी गई है जो लोग ऐसा कर रहे हैं। अब I don't know जो I don't know ये क्यों हुआ है या कैसे हुआ है, पर ये चीज़ मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लग रही है। आप भी बताओ यार मुझे कमेंट में, आपको ये चीज़ बेटर नहीं लग रही कि जो सिंगर है वो अपने ही सिंगिंग आगे रख रहे हैं, अपना स्टाइल आगे रख रहे हैं, ना कि किसी को कॉपी कर रहे हैं। अब आगे जाके जो शो में प्रॉब्लम होने वाली है वो भी मैं आपको अभी बता देता हूँ। जब ये टॉप 14 सिलेक्ट हो जाएंगे, अब हर कोई बंदा किसी ना किसी चीज़ में एक्सपर्ट होगा, वो उसी तरह के गाने गाना प्रेफर करेगा। अब जब वो एक ही तरह के गाने गाएगा तो ये इनका शुरू हो जाएगा, भाई आप में वर्सेटैलिटी नहीं है, आप डिफरेंट गाने नहीं गा रहे हो, आप एक ही स्टाइल गाते जा रहे हो। अब भैया जिसमें बंदा एक्सपर्ट है उसको एक चांस मिला लाइफ में, तो वही चीज़ पे गाएगा ना, अपना बेस्ट फुट फॉरवर्ड रखेगा ना। वर्सेटैलिटी वर्सेटैलिटी क्या चार्ट नहीं है किसी ने। अब मुझे एक बात बताओ, जो गाना Shreya Ghoshal ने गाना वो Shreya Ghoshal ने गाना ना, उसके उसके लिए उषा उत्तम को तो नहीं बुलाएंगे, और जो उषा उत्तम ने गाना है वो उषा उत्तम ने ही गाना है। तो जब एक बॉलीवुड म्यूजिक डायरेक्टर किसी को गाना, मतलब उसको किसी को गाना देना होता है, तो उस आवाज़ का जो उसके दिमाग में होती है उसका स्पेशलिस्ट ढूंढता है ना, ना कि ऐसा बंदा ढूंढता है जो चार पांच तरह की आवाज़ एक ही अकेला बंदा गा जाए। तो ये चीज़ मुझे नहीं समझ आती है कि क्यों वर्सेटैलिटी के पीछे भागते रहते हैं शो के अंदर, जबकि जो आपका फ्यूचर होने वाला है, जहां आपको काम मिलने वाला है, वहां आप जिस चीज़ में स्पेशल हो आपको उसके लिए काम मिलने वाला है। तो ये चीज़ आगे जाके आ जाती है जिससे मुझे लगता है कि सिंगर ख़राब हो जाते हैं। इसीलिए हमने बहुत ही कम ऐसे विनर्स देखे हैं जिनको आगे जाके कोई ज़्यादा कुछ खास काम मिला हो। ऐसा नहीं है सबको अपने अपने लेवल पे काम मिला, बट कोई बड़े सिंगर में कन्वर्ट होता आज तक नहीं देखा। बहुत बहुत क्या, कोई भी ऐसा आज तक सिंगर ही नहीं आया जो रियलिटी शो जीता और बाद में उसने बॉलीवुड में कुछ बड़ा क्रैक किया हो। तो ये चीज़ क्यों हो रही है, ये शायद इस बार शो वालों को थोड़ा सा मुझे लगता है आइडिया लग चुका है, या तो क्रिएटिव चेंज हुए होंगे या मैनेजमेंट चेंज होगी, कुछ तो चेंज हुआ है, बट ये चेंज पॉजिटिव है, ये चेंज अच्छा लग रहा है। मुझे नहीं समझ आ रहा है इस बार थिएटर राउंड से टॉप 14 में किनको लिया जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा टफ कॉम्पिटिशन है अभी तक।
अब जो लोग सैड स्टोरी के साथ आए हैं वो तो हंड्रेड परसेंट आगे जाएंगे ही जाएंगे, शो की टीआरपी का सवाल है। अब टैलेंट वर्सेस सैड स्टोरी में कौन आगे निकल के आता है ये हमें पता चल जाएगा, बट मैं अभी बता रहा हूँ जिनके पास एक स्ट्रॉन्ग सैड स्टोरी है वो वो तो रहेंगे ही रहेंगे। अब जैसे अनिरुद्ध है, आवाज़ डिफरेंट है, टोनल क्वालिटी डिफरेंट है, बट कोई सैड स्टोरी तो भाई लाए नहीं अपने साथ, तो हो सकता है कि इनकी सिलेक्शन ना हो, पर personally I like him a lot. इनके अलावा भी और भी बहुत अच्छे अच्छे सिंगर्स हैं, ये मेरे दिमाग में इसलिए बैठ गए हैं क्योंकि इनकी मैंने बताया टोनल क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। बट और भी इस बार सिंगर्स बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, इस बार मज़ा आएगा मुझे लग रहा है indian idol देख के। आप कमेंट में बताओ क्या आपका फेवरेट अभी तक हो चुका है कोई, अगर है तो उसका नाम कमेंट में बता दो मुझे। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ।